जय माता दी, राधे राधे। आज इस वीडियो में जानेंगे माघ माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि अर्थात संकट चौथ व्रत के बारे में। यह कब पड़ने जा रही है? 10 जनवरी या 11 जनवरी को कब संकट चौथ व्रत किया जाएगा और कब चंद्रमा उदय का समय होगा, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में आप सभी को जानने समझने को मिलेगी। जैसे कि यह दिन गणेश जी महाराज को समर्पित है। इस व्रत को करने से जीवन में आने वाले सभी संकट कट जाते हैं, संतान सुख की प्राप्ति होती है और सभी कष्टों का निवारण स्वयं हो जाता है और साथ ही गणेश जी महाराज की छत्र छाया घर परिवार पर बनी रहती है। संतान सुख की कामना करने वाले व्यक्ति अगर कुछ खास कार्य कर लें, उपाय कर लें तो उनके जीवन की सभी कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो 2023 में उदया तिथि के अनुसार जो है यह व्रत 10 जनवरी दिन मंगलवार के दिन किया जाएगा। 10 जनवरी के दिन कई शुभ संयोग बनने जा रहे हैं, मंगलवार का दिन हो रहा है और उदया तिथि के हिसाब से 10 जनवरी को व्रत करना ही सर्वश्रेष्ठ माना जाएगा। और साथ ही जो चंद्रमा उदय का समय होगा, क्योंकि इसमें चंद्रमा को अर्घ दिए बिना व्रत नहीं खोला जाता, आवश्यक रूप से चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। तो ऐसे में शाम को रात्रि में आठ बजकर इकचालीस मिनट के आसपास चंद्रमा हर एक राज्य में थोड़ा बहुत अंतर के बाद जो है पाँच दस मिनट के अंतर के बीच में सभी के राज्यों में यह देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप सभी पूर्ण रूप से सुबह स्वच्छ हो जाएं और लाल पीले रंग के वस्त्रों का चुनाव कर लीजिए। गणेश जी महाराज को तिल जरूर से समर्पित करते हैं। Til Chauth है तो तिल का प्रसाद बनाया जाता है, तिलकुटा बनाया जाता है और पंजरी इत्यादि का भोग लगाया जाता है या तिल के लड्डू बनाए जाते हैं। साथ ही गणेश जी महाराज की पूजा के साथ साथ भगवान शिव माता पार्वती का भी जरूर से पूजन किया जाता है। जब जो है पूरा व्रत सफल माना जाता है तो एक पाटे में गणेश जी महाराज भगवान शिव माता पार्वती को विराजमान करते हुए गणेश जी महाराज के लिए आप मोदक इत्यादि बना सके तो अति उत्तम है। और सभी देवी देवता शिव परिवार का विधि विधान से पूजन करें। पूरे दिन भर व्रत का संकल्प लेते हुए आप जो है चाय पानी और यह चीज़ें ले सकते हैं, अर्थात निर्जल व्रत नहीं किया जाता, इस बात का ध्यान रखें। तो पानी इत्यादि, चाय इत्यादि, फल इत्यादि ले सकते हैं। शाम के समय में जब आप सभी चाहें तो सुबह के समय ही कई लोग जो है कथा इत्यादि श्रवण कर सकते हैं। कई लोग जो है शाम चार बजे के समय में जब सूर्य अस्त हो रहा होता है, अर्थात सूर्यदेव को भी अर्घ दिया जाता है कई कई क्षेत्रों में, कई क्षेत्रों में मात्र चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। शाम को चार बजे के समय भी कई महिलाएं पूजा करती हैं गणेश जी महाराज की, अर्थात सुबह के समय ना कर पाएँ तो चार बजे के समय भी अपनी कथा वगैरह जो इस दिन की पढ़ने की होती है वह पढ़ती हैं। सासू जी को ढोक देकर अर्थात बड़ों को ढोक देकर बच्चों को भी गणेश जी महाराज के आगे ढोक दिलवाते हुए दुर्वा इत्यादि समर्पित किया जाता है। शाम को चंद्र देवता को ओम चंद्रदेवाय नमो नमः कहते हुए अर्घ देकर अपना व्रत खोले। इस व्रत में नमक इत्यादि लिया जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
और पहली रात्रि कोशिश कीजिएगा प्याज लहसुन इत्यादि का पूर्ण रूप से परित्याग करें। संकट चौथ व्रत के दिन जितना संभव हो तिल का दान करना सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। बच्चों के हाथ लगवाकर या बच्चों के हाथ से गरीब जनों को तिल का दान करवाना, महादेव पर तिल समर्पित करवाना, सूर्य नारायण भगवान को तिल से मिश्रित जल समर्पित करना, पीपल वृक्ष में तिल समर्पित करना, पितृ कृपा और साथ ही गणेश जी महाराज के साथ साथ भगवान शिव की कृपा प्राप्त करवाने वाले होते हैं। संभव हो तो आप दुर्वा की माला अपने बच्चे के हाथ से गणेश जी महाराज को समर्पित करवाते हैं या मात्र दुर्वा ही समर्पित कर देते हैं तो भी बच्चे के दुख, तकलीफ, रोग इत्यादि का नाश होगा और बच्चे दीर्घायु बनेंगे, हर एक कार्य में उन्हें सफलता मिलेगी। आप उनके नाम का भी उनका ध्यान करते हुए अर्थात उनका स्मरण करते हुए कि मेरे बच्चे चढ़ा रहे हैं, इस तरह से स्मरण करते हुए भी आप जो है गणेश जी महाराज को और साथ ही भगवान शिव को यह चीज़ें समर्पित करते हैं तो भी इसका पूरा फल परिवार को प्राप्त होगा। इस तरह से यह जानकारी थी। वीडियो आपके लिए मददगार रही हो तो हर हर महादेव जरूर लिखें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हर हर महादेव, राधे राधे।